अलो दोस्तों, आज का अमारा टोपिक है काम्याबी हिम्मत मत खोना मेरे दोस्त, अभी तुम्हें बहुत आगे जाना है जिनोंने कहा था कि तेरे बस का कुछ नहीं है उन्हें भी जिंदगी में काम्याब होके दिखाना है उने भी जिंदगी में काम्याब होके दिखाना है आपकी उम्र 15-25 साल के बीच में होगी जिंदगी में काम्याब होना है की नहीं जो मंजिल तुमने सोची है वहां तक पहुंचना है की नहीं क्या प्लानिंग है क्या तयारी है उसके बारे में कितना काम चल रहा है, इसके बारे में कौन सोचेगा जिन्दगी में काम्याब होना है, ये सोच के दिन रात मेनत कौन करेगा पूछा है खुद से, अगर इन सबके सवालों के पीछे जवाब में हां आ रहा है तो फिर आप मेनत क्यों नहीं कर रहे हो किसके बरोसे बेटे हो ज़्यादतर लोगों की नीन 40 साल के बाद खुलती है जब उनकी शादी हो जाती है उनके बच्चे हो जाते है जब उनको लगता है कि महंगाई बढ़ गई है और इस दुनिया की जरूरतों को पूरा करने के लिए उनके पास पेसे नहीं होते उनकी आँख तब खुलती है लेकिन अफसोस इस वक्त बहुत देर हो चुकी होती है लेकिन तुम देर मत करना एक मज़े की बात बताऊं ये दुनिया बड़ी जालिम है अगर तुम काम्याब नहीं हुए अगर तुमारी जिन्दिगी में अगर तुमारे पास पेसा नहीं तो तुमारी कोई वेल्यू नहीं होगी मैं आपकी ही बात कर रहा हूं ये बात सच है मैं आपकी ही बात कर रहा हूं ये बात सच है यकीन नहीं होता तो अपनी उमर के दोगुने उन लोगों से मिलो हो, जो अपनी लाइफ में अनसक्सेसफूल है, उनके पास बेटो, अगर वो इनसान अपनी लाइफ में थोड़ा सा भी CES होगा, तो तुमें यही बात बोलेगा, कि मैंने जो गलती करी, तुम उस्त गलती को मत करना, जाओ, म और जिन्दगी में काम्याब बनो, बाते मत करो, क्योंकि बाते करने से कभी भी काम नहीं होता, काम होता है मेहनत करने से, तब तुमें होस आएगा, और तब शैद तुम इस बात को समझोगे, कि जिन्दगी में वक्त कितना कीमती है, हर दिन शाम होती है, हर दिन सुबह होत और हर दिन शाम होने के साथ साथ तुमारे जिन्दगी का बेहतरिन हिस्सा वो भी डल जाता है तो फिर आखिर बेठे रहने से क्या फाइदा है इसी लिए उठो गहरी सांसे लो और खड़े हो जाओ और अगर अब भी समझ में नहीं आता तो सडक पे निकलो और दोडो जितना तक दोड़ना जब तक तुम हाफ ना जाओ और जब तुम्हें रियलाइज हो जाए कि जिन्दगी में मेहनत और मेहनत के वो बाद काम्याबी कितनी जरूरी है तब आके बेठना और मेहनत सुरू कर देना मेहनत करो तभी तुम्हें काम्याबी मिलेगी यहाँ पर कोई किसी का नहीं होता है लेकिन कुछ महीने खुद को देने वाली बात को अगर तुमने सीरियस ले लिया तो यकीन मनो तुमारी जिंदगी बदल जाएगी तुम खुद फील करोगे तुम जब एक दिन काम्याब हो जाओगे उस दिन तुम सुरज की तरह चमकोगे फिर तुमें मैंने खुद को दिये थे जिसमें मैंने इतना सब कुछ त्याग कर दिया अपनी खुशियां अपनी प्यारी चीजें अपनी हर एक चीज तब तुमें समझ में आएगा एक्चुल में वो दरद वो त्याग सच में जरूरी था अगर तुमने वो त्याग नहीं किया होता तो रहना बिना हार मने बिना थके एक दिन काम्या भी जरूर मिलेगी